चलिए स्टार्ट हो गया, एक बार चेक कर लिए, स्टार्ट हो गया। ग्यारह पंद्रह, चलिए ये हो गया स्टॉप रिकॉर्डिंग। अच्छा अब गौर से देखिए, <clears throat> vectors पढ़ा रहा था मैं, मैं वेक्टर्स पढ़ा रहा था, पढ़ा रहा था ना, तो ये क्वेश्चन आपका मिसप्रिंट हो गया था। ये क्वेश्चन जो हमारा फंसा था वो क्या हो गया था, मिसप्रिंट हो गया था। एक्चुअल में इसमें दि-, इसमें दिखा रहा है A B plus B D बराबर ट्वाइस बी सी, इसमें दिखा रहा है A B plus B D बराबर ट्वाइस बी सी, जबकि ये मिसप्रिंट है और यहाँ पे होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था बताइए, A C plus B D बराबर ट्वाइस बी सी होना चाहिए था, इसलिए क्वेश्चन फंस गया था। बात समझ में आ रही ना, पिछले वीडियो में देखा होगा आप लोगों ने। तो अब आप देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। अगर ये प्रूफ करना है ए सी प्लस बी डी बराबर ट्वाइस बी सी, तो ये बड़े आराम से प्रूफ हो जाएगा, ठीक है ना। इसको लिख सकते हैं ए सी और बी डी को देखिए, इस ट्रायंगल में देखिए, इस ट्रायंगल में ए बी डी, इस ट्रायंगल में देखिए ए बी डी, इस ट्रायंगल में देखेंगे तो A B plus A B plus B D बराबर ए डी। बात समझ में आ रही है ना। इस ट्रायंगल में देखेंगे तो A B plus B D बराबर ए डी, और ए डी ही बराबर क्या है, बी सी। ए डी ही क्या है, बी सी। तो इससे आप देखिए कि बी डी, बी डी को इसमें आप लिख सकते हैं, B D can be written as, this implies that B D is equal to B C minus A B, और बी डी यहीं पर सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, बी डी यहीं पर सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, तो ये हो जाएगा B C minus A B. बात समझ में आ रही है, समझ में आ रही है। और ए सी को आप क्या लिख सकते हैं, ए सी को, ए सी को क्या लिख सकते हैं, इस, इस ट्रायंगल में देखिए, इस ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल में देखेंगे तो A C is equal to A B plus B C, ठीक है ना। तो ए सी की जगह A B plus B C put कर दीजिए, A B plus B C और प्लस बी सी और minus A B, minus A B, तो ए बी ए बी कट जाएगा और ये हो जाएगा ट्वाइस बी सी के बराबर, ट्वाइस बी सी के बराबर, हेंस प्रूव्ड। फिर क्या हो जाएगा, हेंस प्रूव्ड। अब इतना लंबा चौड़ा इतने आसान सवाल में इतने कैलकुलेशन आपको नहीं करना है, जैसे मैंने धीरे धीरे समझाया है, मुँह खोल लीजिए और बड़ा, इतना, इतना आपको धीरे धीरे नहीं करना है। बात समझ में आ रही ना, क्योंकि, अ, क्या कहते हैं, आ, एक तो इजी क्वेश्चन है, नीट, नीट में आया तो नीट का इजी क्वेश्चन है, नीट का कठिन क्वेश्चन नहीं है। अगर इस तरह क्वेश्चन आ गया तो, तो इस तरह के क्वेश्चन को आपको बस इसे देखना, मन में ही ये सब बात सोच के कलर कर देना। ऐसे क्वेश्चन पे तो पेन भी नहीं रखना है, ऐसे क्वेश्चन पे वहाँ पेन नहीं रखना है, ठीक है ना। लेकिन शुरुआत है तो धीरे धीरे एक एक बात आराम आराम से बताई जा रही है। बात समझ में आ रही है बेटा? अच्छा, अब नेक्स्ट चीज देखिए ए, अब अगली बात मैं बताने आ रहा हूं वेक्टर्स में। ये क्वेश्चन हो चुका था, ये क्वेश्चन कल ही हो गया था। ये क्या हो गया, ये क्या हो गया भाई? बोर्ड, बोर्ड, बोर्ड पे जाएं, बोर्ड पे फिर वहीं से स्टार्ट करें। डॉक्यूमेंट्स, PHYSICS PDF, चलिए बस ये सब क्या हो गया भाई, यहाँ से क्या, यहाँ से गड़बड़ हो गया था। चलिए देखिए, ठीक है ना, इधर देखो बेटा, तो अभी ये हो जाने दीजिए, फिर हम वेक्टर्स आज ख़त्म कर देंगे। मॉड्यूल है, कुछ अगर टाइम बचेगा तो मॉड्यूल से भी सवाल चलेंगे, ठीक है ना। और एडवांस वाला जो क्वेश्चन है, जो एडवांस वाला, आ, कल नहीं, कल तक तो अभी क्वेश्चन चलने दीजिए। सो क्वेश्चन इसमें काफ़ी हैं, अच्छे अच्छे क्वेश्चन एनालिटिकल हैं, वो भी एडवांस लेवल ही हैं, जो एनालिटिकल हैं वो एडवांस लेवल ही हैं, ठीक है ना। तो जब ये हो जाता है सेटिंग, चलिए सेटिंग हो गई। अच्छा, सेटिंग को अलग तरीके से भी लोग समझ लेते हैं। देखिए कहाँ पे थे हम लोग, किस जगह थे, ये देखिए, ये हो गया बेटा। Two forces each numerically equal to 10 dynes are acting as shown in the figure, then find resultant of these two vectors. ये क्वेश्चन हो गया था कल, हो गया था बढ़िया से, ठीक है ना। तो अभी जैसे मैं कह रहा हूँ ना, कल इसलिए नहीं स्टार्ट कर रहा हूँ एडवांस वाला रिकॉर्डिंग, क्योंकि अभी इसमें भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, कम से कम 20 क्वेश्चन एनालिटिकल में हैं, और वो एकदम एडवांस और मेंस लेवल आप मान लीजिए आप, ठीक है ना। तो एक बार उसको कर लिया जाए और फिर वहाँ से हम लोग कर लेंगे, है ना। तो अब आप देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, <clears throat> ये, ये छोटी छोटी बातें, ये भी हो गया था, हो गया था ये भी, बोलिए जल्दी बताइए। अब नेक्स्ट चीज देखिए, ये क्या दिया है, resultant of two vectors of equal magnitude will be at their bisector. अगर दो वेक्टर्स हैं जिनका मैग्नीट्यूड आपस में बराबर है तो उनका रिजल्टेंट उनके बाइसेक्टर पे होगा। तो ये बात बड़े आराम से प्रूफ की जा सकती है, ये बात बड़े आराम से प्रूफ की जा, की जा सकती है। देखिए आपको दिया हुआ है कि अगर दो वेक्टर्स हैं जिनका मैग्नीट्यूड बराबर है, यानी ए बराबर बी बराबर ए मान लीजिए, ठीक है ना, और उनके बीच का एंगल जो है वो थीटा है, ठीक है ना? अगर दो वेक्टर हैं जिनके मैग्नीट्यूड, जिनका मैग्नीट्यूड बराबर है और उनके बीच का एंगल थीटा है, तो रिजल्टेंट क्या होगा? रिजल्टेंट कहाँ पे होगा? Resultant will be along the bisector of A and B. A और बी का जो बाइसेक्टर है उसके अलोंग रिजल्टेंट होगा। जैसे अगर दो, दो वेक्टर्स हैं और दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर है तो दोनों का रिजल्टेंट क्या होगा? इन दोनों के बीच के एंगल के बाइसेक्टर के अलोंग होगा। बात समझ में आ रही है? हाँ जी, यही बात कह रहा है। रिजल्टेंट कहाँ होगा? इनके, इन, इनके, इन दोनों के एंगल के, इन दोनों के बीच के एंगल के बाइसेक्टर के अलोंग होगा, यही बात कह रहा है ना। तो उसको प्रूफ किया जा सकता है कि जैसे मान लीजिए कि अगर रिजल्टेंट क्या होगा, रिजल्टेंट क्या होगा, mod of A plus B, mod of A, A plus B, और अगर ए बराबर बी है तो under root A square plus A square plus twice A square cos theta होगा, ये ना होगा। अगर मान लीजिए कि दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर है तो रिजल्टेंट होगा, तो रिजल्टेंट क्या होगा आपका, under root of A square plus A square plus twice A square cos theta, यही ना होगा बेटा। तो इसको फर्दर जब आप करेंगे तो आपका आ जाएगा under root twice A square one plus cos theta हो जाएगा बेटा, ठीक है ना। और कॉस थीटा क्या होगा, two cos square theta by two minus one. Cos theta क्या होगा, two cos square theta by two minus one. तो इसको आप कर देंगे under root two A square into two cos square theta by two, तो टू टू बाहर आ जाएगा, टू ए बाहर आ जाएगा, टू ए बाहर आ जाएगा ना। तो देखो यही आया है two A cos theta by two, आया कि नहीं बेटा, आ गया है। इनका रिजल्टेंट इतना होगा, ठीक है ना। अ, फिर आगे आप देखिए special case if theta is equal to 120 degree, अगर थीटा बराबर 120 डिग्री है तो रिजल्टेंट क्या होगा, इसी फॉर्मूले में पुट कर दीजिए, twice A cos 120 by two, यानी twi-, twice A cos 60 degree, ठीक है ना। ये सब सिंपल सिंपल बातें, ये सब अगर नहीं भी बताई जाती तो भी आपका काम चल जाता, सीधे सवालों पे आते, है ना। और कुछ मुख्य मुख्य बा-, बात बता के अगर सवालों पे आते तो भी ये सब बात तो क्वेश्चन लगाते समय भी हो जाती ना। अगर रिजल्टेंट ऑफ अ वेक्टर आप जानते हैं कि उसका फॉर्मूला क्या होता है तो इस छोटी मोटी बात तो आप मैनिपुलेट कर ही लेते हैं ना। लेकिन फिर भी जो जो बातें एक दस्तूर फॉलो कर रहा हूँ कि एक, एक एक बात, एक एक बार सारी बातों को मैं कह दूँ, ठीक है ना। जो जो आपके रिटर्न नोट्स हैं वो एक एक बात सारी बातें मैं कह दूँ। बात समझ में आ रही ना, मेरा एम समझ रहे हैं आप लोग? देखिए अगर थीटा बराबर 120 डिग्री है तो रिजल्टेंट बराबर दिस बराबर ए बराबर बी बराबर ए, ये ए, ये स्क्वायर गलत प्रिंट हो गया है, ठीक है ना। अगर थीटा बराबर 120 डिग्री है तो रिजल्टेंट बराबर mod of A plus B बराबर मॉड ऑफ ए बराबर मॉड ऑफ बी बराबर ए।
ठीक है, अगर दोनों वेक्टर बराबर हैं, अगर दोनों वेक्टर बराबर हैं और उनके बीच का एंगल थीटा है, तो इस फॉर्मूले में आप पुट कर देंगे तो कॉस 60 डिग्री क्या होता है, one by two. Cos 60 degree क्या होता है, साइन 30 डिग्री, और साइन 30 डिग्री वन बाई टू होता है, तो आप देखिए पुट करेंगे तो वन ए आ जाएगा। वही बात यहाँ पे कही है। तो ये बात अगर इस रूप में हम ना भी बताते तो भी क्या होता, तो भी आप लोग डायरेक्ट भी आपसे पूछा जाता तो भी आप कर लेते, क्योंकि आपको पता है रिजल्टेंट क्या होता है। बात समझ में आ रही बेटा? बोलो भाई। हाँ, लेकिन हम सब बातों को, जो जो बातें आपके नोट्स के फॉर्म में है, एक बार हम डिस्कस कर लेना चाहते हैं, क्योंकि एम्पल टाइम है, ठीक है ना। बाद में देखेंगे कि अगर एडवांस सफ़र कर रहा है तो थोड़ा फास्ट कर देंगे इसको, लेकिन अभी शुरुआत में चलने दीजिए, ठीक है ना। अच्छा, अब नेक्स्ट चीज़ देखिए, नेक्स्ट चीज़ देखिए, if resultant of two unit vectors is another unit vector then the angle between them is theta बराबर 120 डिग्री। ये तो ऑब्वियस सी बात है, अगर दो यूनिट वेक्टर का रिजल्टेंट एक और यूनिट वेक्टर आता है तो उनके, उन दोनों यूनिट वेक्टर के बीच का एंगल 120 डिग्री है। इसके पहले यही बात हुई ना कि यूनिट, दोनों यूनिट वेक्टर यानी दोनों बराबर है मैग्नीट्यूड में। अगर दोनों यूनिट वेक्टर हैं, दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर है ना, तो अगर दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर है और दोनों का रिजल्टेंट भी एक यूनिट वेक्टर आता है, यानी रिजल्टेंट का भी मैग्नीट्यूड दोनों के मैग्नीट्यूड के बराबर है, तो ये तभी संभव है जब एंगल उनके बीच क्या होगा, 120 डिग्री। इससे जस्ट पहले ये बात हुई है, हुई है ना, बोलिए भाई। अच्छा, अब और देखिए, सारा वेक्टर्स मैं एक बार समझा चुका हूँ, अब रिटर्न नोट्स के फॉर्म में वही बात एक एक बार मैं अंडरलाइन कर दे रहा हूँ, जो अंडरस्टैंडिंग मैंने दी है वही बात एग्जैक्टली है ही, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। और सवाल का तो कोई लिमिट ही नहीं है, बेसिक लेवल सवाल तो इतनी बात जानने से लग जाएँगे, और एडवांस के सवाल कुछ भी जानने से नहीं लगेंगे जब तक आप सवाल लगाएँगे नहीं। जब तक उस तरह के सवाल आप लगाएँगे नहीं हर चैप्टर में डेढ़ सौ दो सौ, तब तक कुछ नहीं होगा, ठीक है ना। अब नेक्स्ट देखिए, <clears throat> इसी बात को उल्टा करके लिख दिया, if the angle between two unit vector is 120 degree then the resultant is another unit vector. वही बात, जो बात यहां कही है वही बात दूसरे शब्दों में यहां कह दी है, वही बात दूसरे शब्दों में यहां कह दी है, ठीक है ना। जो बात यहां कही है उसकी वही बात दूसरे शब्दों में यहां कह दी है। बात समझ में आ रही है ना? बात समझ में आ रही है बेटा? एकदम क्लियर है? बोलिए। देखिए, कोई भी टीचर कहीं भी, चाहे आपका ये मोहित त्यागी चैनल है, चाहे कुछ भी हो, चाहे कोई भी टीचर हो, कोई भी टीचर किताब से ज़्यादा नहीं पढ़ाता है।
वो फिजिक्स बनाता नहीं ना है कि फिजिक्स बनाता है। न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन हम बनाए हैं, जो हम बोलेंगे वही सब किताबों में होगा, वही किसी भी किताबों में होगा, वही कोई भी टीचर बताएगा। तो फिर टीचर का इंपॉर्टेंस क्या है? जब सारी बात आपकी किताबों में ही है तो फिर टीचर का इंपॉर्टेंस क्या है? बोलिए। आपका टाइम सेव करता है। जिस बात को आप दिन भर सीखेंगे वो आपको एक घंटे में सिखा देगा। क्या पता तीन दिन बैठ के आप वेक्टर पढ़ें, तब जो समझें वो तीन घंटे हम लेक्चर दे रहे हैं तो आप समझ जाएं, ठीक है ना। यही मेरा इंपॉर्टेंस है। हम कुछ भी नया नहीं बताएंगे, वही बताएंगे जो आपकी किताबों में है और जो सबके पास वो किताबें हैं। टाइम बचाता है, ठीक है ना, एक अच्छा इन्वायरमेंट देता है, ठीक है ना, डिफरेंट उसमें कनेक्टिविटी देता है। तो अगर वो लाभ आप नहीं उठा पाते हैं तो फिर यहाँ आने की कोई ज़रूरत नहीं। मेरी बात समझ में आ रही ना? और वो लाभ उठाने के लिए मैं कह रहा हूँ कि इतना फोकस्ड रहिए कि क्लास की बात क्लास में ही ख़त्म कर दीजिए। और शुरुआत है इसलिए मैं रिपीट कर रहा हूँ, पंद्रह बीस दिन बाद अब से एक आध दो टॉपिक के बाद ये सब बात नहीं, मैं नहीं बोलूँगा, तब तक आपको हैबिट पड़ चुकी है। क्लास की बात हंड्रेड परसेंट क्लास में ख़त्म करिए, घर पे नहीं पढ़ना है। बात समझ में आ रही है? अच्छा, अब नेक्स्ट चीज़ देखिए, मैं आपको एक छोटी सी बात बता रहा हूँ। Addition of more than two vectors, law of polygon. जरा इसको मैं बढ़िया से समझा दूं पहले, इसके अलावा
स्टार्टिंग की पेज थी।
अच्छा चलिए छोड़ दीजिए, इसको मैं यहीं पे समझा दे रहा हूँ, पेज नहीं है तो यहीं समझा दे रहा हूँ। मैंने ये बात आपको पहले बताई थी, मैंने ये बात पहले आपको समझाई थी कि अगर दो वेक्टर्स को ऐड करना है या दो से ज़्यादा वेक्टर्स को ऐड करना है तो उस केस में ट्रायंगुलर लॉ और पैरेललोग्राम लॉ तो हमेशा लगेगा। अगर मान लीजिए पचास वेक्टर हैं ऐड करना है तो ट्रायंगुलर लॉ पैरेललोग्राम लॉ से तो आप हमेशा ऐड कर सकते हैं। पहले दो ठो ऐड करिए, उनके रिजल्टेंट से तीसरे को ऐड करिए, उसके रिजल्टेंट से चौथे को ऐड करिए, उसके रिजल्टेंट से पांचवें को ऐड करिए, और सब आप ऐड कर ले आएंगे। बात समझ में आ रही है बेटा? बात समझ में आ रही है? बोलो भाई। लेकिन मैंने आपको बताया था वेक्टर्स को ऐड करने का एक और तरीका है जिसको कहते हैं polygon law of vector addition. बात समझ में आ रही है? लेकिन polygon law of vector addition हमेशा नहीं लगता है। Polygon law of vector addition her case में इस लॉ से आप वेक्टर्स को ऐड नहीं कर सकते हैं। Polygon law of vector addition केवल उस केस में लगता है, रिस्ट्रिक्शंस हैं इसमें, रिस्ट्रिक्शंस हैं, केवल उस केस में लगता है polygon law of vector addition. ये क्या आ गया
बंद हो गया
है?
ऑन हो रहा है शायद बंद हो
ये क्या हो रहा है? सो सुन लीजिए, तब तक लेक्चर सुनिए मेरा, इस पर ध्यान दीजिए आप, इसको सेट करिएगा। आइए अपना अपना संभालिए, अपना विभाग संभालिए। ये डिपार्टमेंट आप ही का है, आप ही हैंडल करेंगे, है ना? तो देखिए नेक्स्ट ही देखिए polygon law of vector addition तभी यूज होता है, गौर से देखिए, जब कुछ वेक्टर्स को इस प्रकार से अरेंज कर सकें कि वो एक ओपन पॉलीगन के रूप में आ जाए। <clears throat> अगर जो दिए हुए वेक्टर हैं जिनको हमको ऐड करना है, उनको अगर हम इस प्रकार से अरेंज अरेंज कर सकें कि वो ओपन, कि वो consecutive sides of an open polygon के रूप में रखे जा सकें, तो ऐसे केस में हम polygon law of vector addition को अप्लाई कर सकते हैं। Consecutive sides of the open polygon मतलब एक साइड उसकी, मतलब क्लोज पॉलीगन नहीं है, लास्ट साइड उसकी नहीं है, ठीक है ना। अगर कुछ वेक्टर को हम इस प्रकार से अरेंज कर सकें कि वो consecutive side of an open polygon के रूप में अरेंज हो जाएं, तो ऐसे केस में हम polygon law of vector addition को इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है ना। तो जो साइड पॉलीगन को क्लोज करेगी, तो जो साइड पॉलीगन को क्लोज करेगी वही साइड क्या होगी, resultant of all the vectors. बात समझ में आ रही है ना? अभी मैं फिगर से दिखा दे रहा हूं और फिर आपका जो रिटन नोट्स है उसमें भी अंडरलाइन करके दिखा दे रहा हूं। और एकदम क्रिस्टल क्लियर रखिए, बेसिक्स के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। अरे हर चैप्टर में पंद्रह बीस तो बेसिक्स हैं, वो एकदम साफ होना चाहिए। उसके बाद क्वेश्चंस तो कभी-कभी हमसे भी फंस सकते हैं, <clears throat> किसी से भी फंस सकते हैं, ठीक है ना। हाँ, लेकिन अब ये सब बात नहीं चलेगी कि आप पॉलीगन लॉ ही नहीं जानते हैं, आप पैरेललोग्राम लॉ ही नहीं जानते, ये बात टॉलरेबल नहीं है। बात समझ में आ रही ना? तो अब आप देखिए कि जैसे मान लीजिए कुछ वेक्टर्स हैं,
अब आप पेज ऐड करेंगे तो हो जाएगा।
हाँ ठीक है, ठीक है, जैसे मान लीजिए कुछ वेक्टर्स हैं, कुछ वेक्टर्स हैं और उनको ऐड करना है। मान लीजिए कुछ वेक्टर्स हमारे पास हैं और उनको ऐड करना है और उनको हम इस प्रकार से अरेंज कर सकते हैं, उसको हम इस प्रकार से अरेंज कर सकते हैं। तो ये क्या है, ये उनको, उसको अगर हम consecutive sides of an open polygon के रूप में अरेंज कर सकते हैं, जैसे यहाँ अरेंज कर दिया, बात समझ में आ रही है ना, बात समझ में आ रही है। तो जो, जो साइड इस पॉलीगन को क्लोज करेगा वही साइड क्या होगा, इन सभी वेक्टर्स का रिजल्टेंट होगा। जो साइड इस पॉलीगन को क्लोज करेगा, क्लोज करेगी, वही क्या होगी, इन सभी वेक्टर्स का रिजल्टेंट होगा। आर बराबर A plus B plus C, उधर plus C plus D plus E.
Polygon law of vector addition is only used when certain vectors can be arranged as the consecutive sides of an open polygon, then the side closing the polygon will be the resultant of all these vectors. Nutshell में ये बात, बात समझ में आ रही ना? अब इसको प्रूफ करके दिखा दें। जैसे ए और बी को ऐड करेंगे तो रिजल्टेंट ये होगा ट्रायंगुलर लॉ से, रिजल्टेंट ये होगा, होगा ना बेटा? अब उसके बाद इसको और इसको ऐड करेंगे तो रिजल्टेंट क्या होगा बेटा? ये होगा, ट्रायंगुलर लॉ से होगा ना बेटा? अब उसके बाद इसको और इसको ऐड करेंगे तो रिजल्टेंट ये होगा, होगा ना बेटा? होगा कि नहीं होगा? बोलो भाई। उसके बाद इसको और इसको ऐड करेंगे तो रिजल्टेंट ये होगा। बात समझ में आ गई? क्लियर है? बोलिए भाई। लेकिन ये हमेशा इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, इसको इस्तेमाल तभी कर सकते हैं जब, जब कब बताइए? हाँ हाँ। अब देखिए नेक्स्ट चीज देखिए, यही चीज आपका इसके रूप में दिखा दिया है। यहां लिखाया है if some vectors are represented by sides of a polygon in same order then their resultant vector is represented by the closing side of polygon in the opposite order. R is equal to this. इससे अच्छा लैंग्वेज मैंने इस्तेमाल किया, इससे अच्छी लैंग्वेज मैंने इस्तेमाल किया समझाते समय, ठीक है ना। अच्छा अब देखिए, मान लीजिए इन वेक्टर्स को ऐड करना है, मान लीजिए इन वेक्टर्स को ऐड करना है, तो ये क्या हो जाएगा? ए ऐसे रिप्रेजेंट कर दिया, बी ऐसे कर दिया कंसेक्यूटिव साइड, सी ऐसे, डी ऐसे, तो रिजल्टेंट क्या हो जाएगा? जो, जो साइड पॉलीगन को क्लोज करती है। समझ में आ गया बेटा एकदम बढ़िया से। अब देखो अगला खिस्सा, ए, वो नल वेक्टर होता है, आप इसी से देख लीजिए। जैसे मान लीजिए पॉलीगन क्या होता है? A figure of n sides, a figure of n sides. तो मान लीजिए ये क्लोज पॉलीगन है, ये क्लोज पॉलीगन है, तो इसका रिजल्टेंट हमेशा नल वेक्टर होगा। आप तो समझ गए होंगे कैसे होगा। इसका, इसका रिजल्टेंट होगा ए, होगा, होगा, और इसका और इसका रिजल्टेंट होगा, इसका और इसका रिजल्टेंट होगा ए, ठीक है ना। तो यहां से लेके यहां तक का रिजल्टेंट हो गया ये, और चौथी साइड उसका अपोजिट वेक्टर है, चौथी साइड उसका अपोजिट वेक्टर है। तो नेट अगर कोई क्लोज्ड पॉलीगन है तो उसके कंसेक्यूटिव साइड्स वेक्टर के रूप में है, तो उसका रिजल्टेंट क्या होगा? अंडा। क्या होगा? अंडा। मुर्गी नहीं होगा, अंडा।
ठीक है, बोलिए। हाँ, नल वेक्टर होगा, नल वेक्टर होगा, जीरो नहीं होगा। क्या होगा? नल वेक्टर होगा, जीरो नहीं होगा। अब देखिए नेक्स्ट चीज subtraction of two vectors. Next चीज जो आपके सामने आ रही है सब्ट्रैक्शन ऑफ टू वेक्टर्स। तो ये सारी की सारी खिस्से कहानी मैं बता चुका हूं, सारी बातें बता चुका हूं। एक बार मैं फिर से कह रहा हूं, खूब गौर से देखिए, खूब गौर से देखिए, खूब इत्मीनान से, कि मैंने आपसे कहा था there is no separate rule, there is no separate rule to sub to subtract a vector. There is no separate separate rule to subtract a vector. ठीक है ना? When we wish to subtract a vector from a given vector, we simply reverse the second vector and add with the first vector. समझाया था ना? सब्ट्रैक्शन के लिए अलग से कुछ नहीं जानना है। अगर एक वेक्टर को दूसरे वेक्टर से सब्ट्रैक्ट करना है तो हम क्या करेंगे? दूसरे वेक्टर का उल्टा वेक्टर प्राप्त कर लेंगे। जैसे अगर b है तो माइनस बी प्राप्त कर लेंगे। माइनस बी प्राप्त करना बड़ी बात नहीं है, b का उल्टा माइनस बी, और फिर माइनस बी को ए से ऐड कर देंगे। जैसे ये देखिए, vector A minus vector B अगर निकालना है तो इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, vector A plus minus vector B. वो भी तो वही बात है, वो भी तो वही बात है। तो बस हम क्या करेंगे, जिसको सब्ट्रैक्ट करना है उसको पलट देंगे और पलट के जोड़ देंगे, बस बस। अब देखिए कहानी, अब देखिए कहानी। उसी को आपका खूब बढ़िया से इसमें लैंग्वेज में दिया है, नोट्स के फॉर्म में दिया है, वो नोट्स तैयार कर लीजिए बेटा। देखिए क्लास की रेगुलर डेढ़ घंटा, डेढ़ घंटे प्लस, इससे ज़्यादा ही हो जाता है। सिलेक्शन वाले बच्चों के लिए इससे ज़्यादा ही हो जाता है, और पीक स्टेज पे आके तो ढाई ढाई घंटा भी हो जाता है कभी कभी प्रॉब्लम सॉल्विंग में एवरेज। और plus one and half hours plus, ये जिसने रेगुलर स्टडी एक सब्जेक्ट में की, मतलब नाइन आवर्स प्लस, वो एकदम टॉप रैंक से सिलेक्ट होगा, फुल्ली इन्वॉल्व होके। क्लास की पढ़ाई भी नहीं ओवरलुक नहीं करनी, क्लास में एकदम सीख लेना है उतनी बातें, टाइम का ही खेल है सब।
अब देखिए अगली चीज, सब्ट्रैक्शन ऑफ टू वेक्टर्स। तो इसमें क्या दिया है, let A and B are two vectors. समझ में आया? क्या समझ में आया? क्या समझ में आया? Let A and B be two vectors. जबरदस्त था ना? तो let A and B be two vectors, their difference that is A minus B can be treated as sum of the vector A and vector minus B. यही बात मैंने कही ना, यही बात मैंने कही। बोलिए, बोलो भाई। ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, A minus B is equal to A plus minus B. यही बात मैंने कही, यही कही है, और नोट्स के फॉर्म में आपके है। जो जो ओरली कहा जा रहा है नोट्स के फॉर्म में, इससे ज़्यादा कुछ नोट्स वोट्स मत लिखिए। पहले चार पांच चैप्टर के सवाल लगा के देखिए, अगर लग जाते हैं तो क्या जरूर, सवाल ही नहीं लगाना है। अगर लग जाते हैं, हमको तो पता है लग जाएंगे, आप भी देख लीजिए, तीन चार टॉपिक के बाद आप कॉन्फिडेंट हो जाएंगे, ठीक है ना। अब देखिए टू, अब देखिए to subtract B from A, reverse the direction of B and add to vector A according to law of triangle, according to law of triangle. तो A plus B is equal to under root A square plus B square plus twice A B cos pi minus theta. अगर वेक्टर को हम पलट दिए तो अगर पहले दोनों के बीच एंगल थीटा है तो पलटने के बाद थीटा कितना हो जाएगा, एंगल पाई माइनस थीटा। बस पाई माइनस थीटा पुट कर दिया। बात समझ में आ रही ना, सिंपल है। और this is equal to A square plus B square minus twice A B cos theta, और एंगल इनके बीच का इतना हो जाएगा। ये फिगर आपका है, ये है आपका वेक्टर ए, ये है वेक्टर बी, दोनों के बीच का एंगल है थीटा, दोनों के बीच एंगल है थीटा, ठीक। अब क्या किए, ए प्लस ए, हाँ ए माइनस बी निकालना था तो बी को रिवर्स कर दिए, बी ऐसे था, बी ऐसे था, इसका अपोजिट वेक्टर ड्रॉ कर दिए, और फिर ये ए प्लस माइनस बी, ये क्या हो जाएगा, A minus B, A minus B हो जाएगा, हो जाएगा बेटा, हो जाएगा। बोलिए भाई। अब एंगल जो है ये, अ, जो वे-, अ, वेक्टर ए से बनाता है वैसे निकल जाएगा, where theta is the angle between vector A and B, निकाल लेंगे, कोई बट नहीं है। बोलिए भाई, एकदम स्पष्ट है दिमाग में? हाँ एकदम स्पष्ट रखिए। और चार बाई एक बाई पाँच समय में स्पष्ट करिए। इस पर एक बाई पाँच समय का मतलब ये नहीं गंदे संदे ढंग से करिए, अच्छे ढंग से करना है और एक बटे पाँच समय में करना है, और चार बाई पाँच समय आपको सवाल लगाना है। रेशियो बता रहा हूं पूरे टाइम का, और तब दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक पाएगी, दुनिया की, चाहे आप घर पे बैठ के अकेले पढ़ लीजिए।
चाहे घर पे बैठ के काम वही करना है। और ये काम नहीं करेंगे तो चाहे कहीं भी चले जाइए, कहीं भी चले जाइए, ठीक है ना। हाँ, यही इतना काम करना है आपको बस। अब नेक्स्ट चीज देखिए, ए, अरे ये क्या आ गया, ए। अब गोल्डन की पॉइंट्स कौन से हैं, क्या है ये, बोलिए क्या है, बोलिए बोलिए बोलिए, ये क्या है? हाँ, गोल्डन की, गोल्ड नहीं है, गोल्ड नहीं है कि धक्का धक लेके चल देंगे, ये गोल्डन की पॉइंट्स हैं। इनको जरा बढ़िया से देखिए, बढ़िया से देखिए, ए एन, ये देखिए, vector subtraction does not follow commutative law. भयंकर था ना, जबरदस्त था ना। Vector vector subtraction does not follow commutative law. अरे ऑब्वियस सी बात है, A minus B, B minus A के बराबर थोड़ा होगा। अगला देखिए, vector subtraction does not follow associative law, ये भी ऑब्वियस है, ठीक है ना। ना कम्यूटेटिव लॉ फॉलो करेगा ना एसोसिएटिव लॉ फॉलो करेगा। ये सब नहीं भी पढ़ेंगे तो भी कंपटीशन में काम चलेगा, लेकिन जो है लाइन से देख लीजिए। If two vectors have equal magnitude and theta is the angle between them, then A plus B is equal to this. कोई बड़ी बात नहीं है। अगर दो वेक्टर के इक्वल मैग्नीट्यूड है उनके बीच का एंगल थीटा है, अगर दो वेक्टर का मैग्नीट्यूड बराबर है उनके बीच का एंगल थीटा है, तो A plus B बराबर ये होगा। ये क्या, A minus B, ये प्लस करा दिया, मिसप्रिंट, योगी सर ने फिर मिसप्रिंट करा दिया, ये मिसप्रिंट है, ये A minus B है, mod of A minus B will be equal to this. बात समझ में आ रही ना? अब देखिए स्पेशल केस, अगर थीटा 60 डिग्री है तो क्या हो जाएगा, अगर दोनों के बीच एंगल थीटा 60 डिग्री है तो वैल्यू पुट कर दीजिए, तब ये आ जाएगा, ठीक है ना। तब a minus B किसके बराबर हो जाएगा, a के बराबर। अगर दो वेक्टर्स के बीच का एंगल 60 डिग्री है तो a minus B, अगर दो वेक्टर के बीच एंगल 60 डिग्री है और दोनों वेक्टर बराबर हैं तो क्या होगा, a minus B का मॉड a और b के मॉड के बराबर होगा।
फॉर्मूले में पुट कर दिए, बात आ जाएगी, आ जाएगी ना? बोलो भाई, बम बम है एकदम, हाँ एकदम बम बम करके चलिए।
Yes, sir.
अब पढ़ाई को इस तरह से पढ़िए जैसे दुनिया की सबसे आनंददायी प्रक्रिया है। शुरुआत में दिक्कत आएगी, शुरुआत में आपको लगेगा, मैं बताऊं ना, मेरी जो बात मैं बता रहा हूँ उसको अगर फॉलो कर लिया आप लोग, आपकी लाइफ ही चेंज हो जाएगी। नीट सेलेक्ट करना और आईआईटी आना कौन सी, क्या आप सोचते हैं नीट और आईआईटी निकालना लाइफ का प्राइम एम है? नहीं है बेटा। पहले दिन उन्होंने बोला था पैसा, नहीं उन्होंने बोला था, नहीं उन्होंने पैसा बोला, आपने बोला कि सच क्यों बोल दिए। हाँ, ये मेरी मेमोरी बहुत अच्छी है। एक अभी तो आप शुरुआत देख रहे हैं ना, बीसों बैच लूँगा तो वहाँ भी मेरी एक एक फ्लक्चुएशन से याद रहते हैं। तो सुनिए, हम बताएं प्राइम एम क्या है लाइफ का। मनी तो मीन्स है, मनी क्या है? मनी मीन्स है। एंड क्या है? हैप्पीनेस।
Sir, lots of money gives happiness.
नहीं नहीं, money is one of the factor, ये सोल फैक्टर नहीं है। You can say one of the main factors, but it is मतलब एवरीथिंग इट इज नॉट. हाँ, तो अब आप इसको देखिए, इधर देखिए प्राइम एम क्या है, वो है, तो वो माइंडसेट बना के चलेंगे तो चीज़ें अच्छी रहेंगी। अब देखिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट, हाँ, if difference of two unit vector is another unit vector then the angle between them is 60 degree.
ये फॉर्मूला है ना?
अगर दो यूनिट वेक्टर का डिफरेंस एक और यूनिट वेक्टर है तो उनके बीच का एंगल 60 डिग्री है। बहुत बड़ी बात थी ना। इस फॉर्मूले में पुट करेंगे तो फट से आ जाएगा, फॉर्मूले में पुट करेंगे तो फट से आ जाएगा। मॉड की जगह mod of A minus B की जगह वन पुट कर दीजिए और यहाँ पे ए की जगह वन, बी की जगह वन, तो आप ये देखेंगे एंगल उनके बीच 60 डिग्री आ जाएगा। ठीक है ना, ठीक है ना। और उसका उल्टा देखिए, if two unit vectors are at 60 degree then their difference is also a unit vector. ठीक है, उसी बात को उल्टा कह के कह दिया है कि अगर ऐसा है तो ये है, ये है तो ऐसा है। ठीक है ना, एक बार देख लीजिए। ये बात नहीं भी बताते तो फॉर्मूले से जरूरत पड़ने पे आप निकाल लेते जब आवश्यकता पड़ती तो, है ना। अब देखिए इन PHYSICS, जबरदस्त, in PHYSICS whenever we want to calculate change in vector quantity then we have to use vector subtraction. अगर चेंज इन वेक्टर क्वांटिटी हमको निकालना है तो हमें वेक्टर सब्ट्रैक्शन को यूज करना पड़ेगा। भाई अगर आपको रिलेटिव वेलोसिटी निकालना है, रिलेटिव एक्सेलरेशन निकालना है तो क्या करेंगे?
Final velocity minus initial velocity. तो वही कह रहा है कि अगर हमको PHYSICS में चेंज इन वेक्टर क्वांटिटी निकालना कि वेक्टर क्वांटिटी कितना चेंज की, तो चेंज क्या होगा? Final minus initial, final minus initial ही ना चेंज होगा। बोलो बेटा, समझ में आ रहा है ना? कितनी उंगली है? हाँ ठीक है, तब आ रहा है। तो हमको क्या यूज करना है? तो क्या यूज करना है? Then we have to use vector subtraction. For example this, ठीक है ना? आप, आप सीरियस मत होइए, अगर कोई हंस रहा है तो हंसने दीजिए, उससे क्या होता है। अब देखिए, अब नेक्स्ट चीज देखिए, नेक्स्ट चीज देखिए, अब क्वेश्चन आ गया। क्या आ गया? क्वेश्चन, इलस्ट्रेशन। अब ये भयंकर क्वेश्चन है, बताइए कौन बताएगा? The magnitude of pairs of displacement vectors are given. Which pair of displacement vectors cannot be added to give a resultant vector of magnitude 13 centimeter? बताइए कौन सा नहीं किया जा सकता है? बोलिए, बोलिए। The magnitude of pairs of displacement vector are given. Which pair of displacement vector cannot be added to give a resultant vector of magnitude 13 centimeter? कुछ, कुछ डिस्प्लेसमेंट वेक्टर दिए हुए हैं, इनमें से किनको ऐड करके हम 13 सेंटीमीटर का रिजल्टेंट वेक्टर नहीं प्राप्त कर सकते हैं? बताइए क्या चीज? थर्ड वाला, थर्ड वाला रीजन बताइए। ऐसे तो वन टू थ्री फोर में कोई भी एक होगा ही होगा। कैसे? What is the reason बताइए, बताइए क्या रीजन है, क्या रीजन है बताइए। कौन सॉल्व करेगा? थोड़ा दिमाग लगाओ बेटा। इनमें से देखो दो वेक्टर दिए हैं, एक का मैग्नीट्यूड क्या है, एक का मैग्नीट्यूड क्या है बेटा? हाँ, दो वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड दिया हुआ है, दो वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड चार पेयर में दिया है। अब बोल रहा है कि इनमें से कौन किस पेयर के वेक्टर्स से हम कभी भी 13 सेंटीमीटर का रिजल्टेंट नहीं प्राप्त कर सकते हैं। कौन बताएगा? फॉर्मूला बताएँ? वो पूछ रहे हैं, फॉर्मूला ही लगेगा इसमें, थोड़ा दिमाग लगेगा इसमें, दिमाग लगाइए।
अब ऐसे तो हैं? कैसे खड़े होकर बताओ, ये सही बता रहा है आंसर, इसका आंसर सही है।
सही है क्योंकि बुक में भी दिया है।
अच्छा बुक से देख के आंसर बता रहे हो, मॉड्यूल नहीं है। अच्छा सुनो, मैं तुमको दिमाग लगाओ, जब भी दो वेक्टर को ऐड करेंगे, जब भी दो वेक्टर को ऐड करेंगे तो मैक्सिमम रिजल्टेंट क्या होगा? बोलिए, ए प्लस बी। और मिनिमम रिजल्टेंट क्या होगा? हाँ, दो वेक्टर्स को ऐड करने में मैक्सिमम रिजल्टेंट क्या हो सकता है बेटा? ए प्लस बी। कब होगा? जब वो एक दिशा में होंगे, जब वो एकदम एक ही दिशा में होंगे तो ए प्लस बी हो जाएगा। और जब वो अपोजिट दिशा में होंगे तो मिनिमम रिजल्टेंट होगा, यानी ए माइनस बी। और बीच के जो भी रिजल्टेंट होंगे दो वेक्टर्स के एडिशन में, वो मैक्सिमम और मिनिमम के बीच में होंगे। ये कॉन्सेप्ट समझ गए? ये बात समझ में आ गई? बोलो भाई। तो अब देखिए इन दो वेक्टर्स 15 और 15 सेंटीमीटर और 1 सेंटीमीटर, इनका मैक्सिमम रिजल्टेंट हो सकता है 16 सेंटीमीटर और मिनिमम क्या हो सकता है? 14 सेंटीमीटर, ठीक है ना। तो अब 16 और 14 के बीच 13 है, 16 और 14 के बीच 13 है, तो ये तो पॉसिबल है। अच्छा यहाँ पे ये दिया है कैन नॉट बी एडेड, एक मिनट रुक जाइए, वो आंसर नहीं है, सी आंसर नहीं है, can not be added, can not be added. तो इसको तो ऐड कर सकते हैं, इसको तो ऐड कर सकते हैं। अब इसका मैक्सिमम देखिए 8 2 10 4 14, और मिनिमम देखिए 2, मिनिमम देखिए 2, तो ये भी यहाँ भी 13 हो सकता है।
सी हमारा फोर्टी नहीं होगा। सर ये ही होगा आंसर क्योंकि
तो इसका मतलब इसमें कुछ ना कुछ, अ, वो गड़बड़ किया है, डाटा गलत, गलत दिया है। क्वेश्चन दिखाइए, क्वेश्चन दिखाइए। द मैग्नीट्यूड, बीच में नहीं बोलिए। The magnitude of pairs of displacement vectors are given, which pair of displacement vectors can not be added to give a resultant vector of magnitude 13 unit. तो चार सोलह है, चार सोलह बीस सात, ठीक है ना, बीस सात एक पंद्रह, चार सोलह बीस सात एक पंद्रह और छः आठ, इसमें से किसको ऐड नहीं किया सकता है? तो देखिए इस केस में मैक्सिमम कितना रिजल्टेंट हो सकता है? 16, और मिनिमम कितना हो सकता है? 14। हाँ, तो यही आंसर हो जाएगा क्योंकि 16 और 14 के बीच इसका बाकी जो भी एडिशन होगा वो 16 और 14 के बीच होगा, तो उसमें 13 नहीं आ रहा है, उसमें 13 नहीं आ रहा है, तो ये आंसर हो जाएगा आपका। बात समझ में आ रही है? और इस केस में देखेंगे तो मैक्सिमम कितना होगा? 27, और मिनिमम कितना होगा? 13। तो ये भी पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है। इस केस में देखेंगे मैक्सिमम कितना है? 14, मिनिमम क्या है? 2, तो तेरह तेरह, चौदह और दो के बीच पड़ रहा है। पड़ रहा है ना बेटा? अब इस केस में देखेंगे तो मैक्सिमम कितना है? बीस और मिनिमम कितना है? बारह। बारह और बीस के बीच तेरह पड़ रहा है। केवल इस केस में नहीं पड़ रहा है। तो ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया? अच्छे से? हाँ यहीं पे तैयार हो गया। यहीं पे तैयार हो गया। हाँ यहाँ पे 10-15 सवाल जो डिस्कस हो, यहीं तैयार कर लो। यहाँ जो थ्योरी डिस्कस हो, यहीं तैयार कर लो। घर पे जल्दी से एक बार रिवीजन और फिर नए 10-15 सवाल। इसकी आदत डाल लो। आने वाले एक महीने में भी डाल लिए तो भी निकल जाओगे। और आदत डालना ही मुश्किल होता है। एक बार हैबिट पड़ गई तो चलते चले जाओगे। नेक्स्ट चीज देखो, ए नेक्स्ट चीज है, एक इलस्ट्रेशन है, if mod of vector A if mod of unit vector A plus unit vector B is equal to mod of unit vector A minus unit vector B, then find the angle between A and B. कौन लगा लेगा? 90 डिग्री श्योर हो? वेरी गुड। देख लेते हैं हम, देख लेते हैं। ये होगा A square plus B square plus twice A B cos theta और ये होगा A square plus B square minus twice A B cos theta. इसे लग रहा है मंत्र पढ़ रहे हैं, पूजा हो रही है, ठीक है ना। दोनों को स्क्वायर कर देंगे तो ये हो जाएगा A square plus B square plus twice A B cos theta और ये हो जाएगा A square plus B square minus twice A B cos theta. ये ये कट जाएगा, कट जाएगा ना? बोलो बेटा, इसी बहाने आप लोग मंत्र भी पढ़ लीजिए। तो ये हो जाएगा four A B cos theta बराबर जीरो, तो ये हो जाएगा कॉस थीटा बराबर जीरो, तो ये हो जाएगा थीटा बराबर नब्बे डिग्री। और बहुत बढ़िया, thank very good बेटा। ऐसे ही क्वेश्चन देखते ही ये स्टेप आपके इतनी सिंपल सिंपल स्टेप आप दिमाग से ही कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है ना। इतने सिंपल सिंपल स्टेप दिमाग से ही कैलकुलेट कर सकते हैं। और देखो एडवांस के पेपर में तो ये पॉसिबल नहीं है कि बिना पेन लिए आदमी कर ले, लेकिन नीट के पेपर में 95% प्लस क्वेश्चंस मुँह जवानी सॉल्व करने वाले लोग मौजूद हैं। उसमें से शायद अभी मैं करके दिखाऊंगा तब मानेंगे, उसमें शायद एक मैं भी हूँ। मुँह जवानी, ये सब स्टेप्स आप, इतने स्टेप्स आप दिमाग में कैलकुलेट करना सीख लीजिए। अब इतना लिख के वहाँ करने का टाइम नहीं मिलेगा। ऐसे ऐसे देखा, ऐसे ऐसे देखा, ये ऐसे धीरे धीरे आदत पड़ जाएगी। नेक्स्ट चीज देखिए आगे, बिगनर बॉक्स। बिगनर बॉक्स यानी शुरुआत जो करते हैं उनका बक्सा, शुरुआत जो करते हैं उनका बक्सा, शुरुआती बक्सा खोला जाए। शुरुआती बक्सा खोल दें, पहले इसको खोल के देखते हैं, फिर धीरे धीरे बड़े बड़े बक्से खोलेंगे। पहले शुरुआती बक्सा खोल दें, देखिए खोलते हैं। If two forces act in opposite direction, then their resultant is 10 Newton, and if they act mutually perpendicular, then their resultant is 50 Newton. Find the magnitude of both the forces. कौन लगा लेगा? हाथ उठाइए, कौन लगा लेगा? बोलिए। If two forces act in opposite direction, then then resultant is 10, and if they act in mutually perpendicular direction, तो म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन होंगे तो रिजल्टेंट ये होगा, this is equal to 50। ये दो बात बनेगी, बनेगी बेटा? तो क्या दो इक्वेशन और दो वेरिएबल सॉल्व भी नहीं कर पाएँगे? हैं? कर लेंगे ना? क्यों भाई? फियर, ओ फियर नन, क्या लिखा है? फियर नन लिखा है, फियर नन। क्यों भाई फियर नन हो जाएगा? हाँ ऐसे बोलो, क्यों नहीं होगा? अ, दिमाग को सुनो, दिमाग ऐसी चीज है, उसको सकारात्मकता से भर दो। सुनो, उसको पॉजिटिविटी से भर दो, क्या चीज होगी नहीं। जे एडवांस की परीक्षा तो है, नीट की परीक्षा ही तो है, क्या है ऐसा? बहुत सामान्य बच-, बच्चे सेलेक्ट होते हैं और बहुत तेज तरार बच्चे अगर थोड़ा भी नेगेटिव हो गए तो गड़बड़ा जाते हैं। क्या है ऐसा, क्यों नहीं होगा? कोई रीज़न है? हम कर रहे हैं, बेस्ट मॉड्यूल कर रहे हैं, हमारा होगा, बात खत्म, हमको समझ में आ रहा है। ये समझ में आ गया बेटा? अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if mod of A minus B बराबर root two, then calculate the value of vector A minus root three vector B. कैसे करेंगे? If mod of vector unit vector A minus B बराबर root two, then calculate the value of mod of unit vector A minus root three unit vector B. कैसे करेंगे? भाई देखा, ठीक है, बोलो बेटा। अरे मुंह जवानी बता दो, कुछ चल रहा है दिमाग।
कैसे करेंगे? लगाइए दिमाग लगाइए। अरे जल्दी एक सेकंड में हाथ उठा दिया कीजिए यार, आसान आसान सवाल हैं? सॉल्व कर लिए दोनों इक्वेशन। ए बराबर बी पुट कर दीजिए, ए बराबर बी प्लस टेन पुट कर दीजिए। चलिए बताइए, इस क्वेश्चन को बताइए बेटा, कौन कर लेगा? हाथ उठाइए। कैसे? खड़े होकर बताइए खटाखट, लाइन ऑफ एक्शन।
वेक्टर है तो पहली बात तो अंडर रूट में आ जाएगा two plus two plus cos theta plus root two दोनों करेंगे तो two plus two cos theta equal to हो जाएगा, यानी टू प्लस जीरो
अब स्टेप्स ना बताइए, उससे आप क्या निकालेंगे ये बताइए।
एंगल
हाँ बस ऐसे बोलिए, उससे एंगल निकाल लेंगे, फिर आगे।
नाइन्टी डिग्री उसके बाद उसमें पुट करेंगे तो ए और बी तो वैल्यू वन है, बी है, यानी वन प्लस थ्री फोर बाद two root three cos ninety
हाँ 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 ठीक है, मतलब वो फिर वैल्यू फॉर्मूले में पुट कर देंगे, आ जाएगा आपको। बस सुनिए, इतनी बात बोलनी चाहिए थी कि पहले, पहले पुट करेंगे उसका, अ, क्या कहते हैं, ए माइनस बी का फॉर्मूला, और उससे हमको एंगल निकल जाएगा, एंगल को दूसरे में पुट कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। इतना ही जवाब चाहिए था, है ना। अब वन प्लस वन करके टू करेंगे, टू प्लस टू करके थ्री करेंगे, इतना ही बस, इतना ही बताएंगे, हो जाएगा। लेकिन अब इस बार आपकी आवाज़ थोड़ी बोल्ड थी, ऐसे ही बोल्ड बताया कीजिए, ये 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 ऐसे, ठीक है ना। तो देखिए ए ऐसे करेंगे, कैसे करेंगे? Under root of one plus one minus twice one into one into cos theta बराबर रूट टू। तो दिस इंप्लाइज दैट क्या हो जाएगा, two minus two cos theta बराबर टू, ठीक है ना। Two minus two cos theta बराबर टू, तो ये ये कट जाएगा, कॉस थीटा बराबर जीरो कट जाएगा, तो कॉस थीटा बराबर जीरो, तो थीटा बराबर नब्बे, और थीटा बराबर नब्बे जब इसमें पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, खट से आंसर आ जाएगा। आ जाएगा बेटा, बोलो बेटा, क्लियर एकदम? हाँ बस ऐसे ही लाइन ऑफ एक्शन बताइए। लाइन ऑफ एक्शन होता है ना कि क्वेश्चन में ये दिया है, ये पूछ रहा है, ऐसे करेंगे बस खट से मुंह जवानी। और जब मुंह से बोल दिए तो लिख तो लेंगे ही, जब मुंह से बोल देंगे तो लिख तो लेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, इफ ए बराबर दिस बी बराबर दिस, इफ ए बराबर बी दिस बी बराबर this, then find a unit vector along A minus B. कौन बता देगा? दो वेक्टर दिया है और vector A minus vector B के डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर निकालना है, कौन निकालेगा? कौन निकालेगा? फट से हाथ उठाओ ना। दोनों वेक्टर दिया है और इस वेक्टर के डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर निकालना है।
कहा भाई किस लाइन ऑफ एक्शन बताइए फट से, बोलिए बोलिए। बोलिए। बोलिए भाई। अरे इतना देर हम नहीं वेट कर पाएँगे इतने इजी क्वेश्चन के लिए। देखिए ए बर ए और बी की वैल्यू दिया है तो यूनिट वेक्टर निकालना है ए माइनस बी के अलोंग, तो आप ए माइनस बी कर दीजिए। पहले वेक्टर तो निकालिए ए माइनस बी, और फिर ए माइनस बी वेक्टर का यूनिट वेक्टर निकाल दीजिए, उसको मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दीजिए। बस ये बात फट से बोलना चाहिए ना, इतना आसान बात है, इजी बात है ना, सब कुछ बताया हुआ है। बोलो भाई, वो एडवांस में पूरा पूरा मार दे रहे हैं और वेक्टर का सिंपल सिंपल चीज़ फटाफट बता नहीं रहे हैं, क्या चक्कर है? सवाल रटा हुआ आ गया था क्या? तो अब आप देखिए ए माइनस बी निकालेंगे तो क्या होगा, ए माइनस बी निकालेंगे तो क्या होगा बेटा, three I minus two I यानी आई, और two J minus three J यानी माइनस जे, माइनस जे, और यहाँ के है नहीं तो माइनस करेंगे तो प्लस के, ये आ जाएगा vector A minus B, vector A minus B आ जाएगा, और डिवाइडेड बाय इट्स मैग्नीट्यूड यानी root three, this will be your answer. Vector कितना सिंपल था यार,
उसके बाद ऊपर वाले का मैक्सिमम क्या
ये सब कौन पूछता है, अलर्ट रहिए इसीलिए कहते हैं, एकदम अलर्ट रहिए, है ना। अच्छा अब नेक्स्ट देखिए, इफ मैग्नीट्यूड, इधर देखिए, इधर देखिए गौर से, देखिए क्या हो रहा था अभी, देखिए साढ़े बारह बजे याद दिला दीजिएगा, एकदम बता दीजिएगा, याद दिला दीजिएगा खट से, क्योंकि सिर्फ आठ, आठ मिनट की देरी है मोदीपुर पहुँचने में, ठीक है, तो बता दीजिएगा, दिख रहा है। अब नेक्स्ट देखिए, if magnitude of sum of two unit vector is this, है बेटा देखो, इसमें वेक्टर ए दिया है, वेक्टर बी दिया है, कह रहा है कि यूनिट वेक्टर निकालिए अलोंग ए माइनस बी।
वाला क्वेश्चन समझ नहीं आया। मुझे क्वेश्चन
तो सबसे पहले तो वेक्टर ए माइनस बी निकालिए। तो वेक्टर ए माइनस बी क्या होगा? Vector A minus vector B. तो वेक्टर ए क्या है? ये है। वेक्टर बी क्या है? ये है। ये, ये मिसप्रिंट हो गया, ये वेक्टर बी है, ये क्या है? वेक्टर बी है। तो वेक्टर ए ये है, वेक्टर बी है। जब माइनस करिएगा तो three I minus twice I, तो आई आ गया। फिर उसके बाद twice J minus three J minus J आ गया। फिर उसके बाद यहाँ के है नहीं, तो यहाँ पर zero minus minus K plus K आ गया। तो ये वेक्टर जो हमारा आ गया वो vector A minus vector B आ गया। अब इस वेक्टर के अलोंग हमको यूनिट वेक्टर चाहिए। कौन सा वेक्टर चाहिए? तो यूनिट वेक्टर कैसे निकालते हैं मैंने बताया, उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देते हैं। तो इस वेक्टर को इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया, तो इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होगा? Under root A square plus B square plus C square. तो one square plus one square plus one square root three. अब समझ में आ गया? अब आया बढ़िया से, स्टोर कर लीजिए उसको बढ़िया से, ठीक है। जितना कराया जा रहा है उसी को रिवाइज करिए, उसी को मालिश करिए। ज़्यादा क्वेश्चंस लगाने का मत सोचिएगा। मैंने बताया ना, सिर्फ इस मॉड्यूल के क्वेश्चंस को पांच बार लगा दीजिए, पांच बार। अगर आपने पांच बार लगा दिया तो वो फिर समझिए कि क्या होगा, वो अभी हम नहीं कह सकते, ठीक है ना। एकदम रिफ्लेक्स में आपके होना चाहिए। अब नेक्स्ट चीज देखिए, next question, if magnitude of sum of two unit vector is root two, अगर कोई दो यूनिट वेक्टर हैं उनके सम का मैग्नीट्यूड रूट टू है, अगर कोई दो यूनिट वेक्टर हैं उनके सम का मैग्नीट्यूड रूट टू है तो उनके बीच एंगल निकल जाएगा, निकल जाएगा ना, बोलो भाई। Then find the magnitude of subtraction of this unit vector. बस सब्ट्रैक्शन भी रूट टू होगा। कैसे? पहले देखें एंगल कितना आ रहा है। Root two is equal to under root of one square यानी वन, वन स्क्वायर यानी one plus twice into one into one into cos theta. तो this implies that two is equal to two plus two cos theta, बिल्कुल सही बोल रहे हैं। तो कॉस थीटा आ जाएगा जीरो, यानी थीटा आ जाएगा नाइन्टी। बड़ा शोर हो रहा है भाई, यानी थीटा आ जाएगा नाइन्टी। और थीटा जब नाइन्टी आ गया तो सब्ट्रैक्शन करेंगे तो under root A square plus B square minus twice A B cos theta, तो वो जीरो हो जाएगा, तो वो भी रूट टू आ जाएगा। बिल्कुल सही बोल रहा है। हाँ ऐसे ही बताइए मुँह जवानी, ऐसे क्वेश्चंस को देखिए और मुँह जवानी बोल दीजिए, आंसर होगा, ठीक है ना। ऐसे क्वेश्चंस का लेवल वही है कि इसमें आपको पेन नहीं रखना, रख, रखना पड़ेगा ऐसे क्वेश्चंस में। और एक समय ऐसा आएगा कि नीट और आधे से ज़्यादा क्वेश्चन जेईई मेंस में आपको कलम नहीं रखनी पड़ेगी।
धीरे धीरे करके, ठीक है ना। अब नेक्स्ट चीज देखिए, नेक्स्ट चीज देखिए, रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर। रिजोल्यूशन का मतलब क्या होता है? क्या होता है बोलो, बोलो क्या होता है? रिजोल्यूशन का मतलब क्या होता है? रिजोल्यूशन, अब खतरनाक अंग्रेजी में बता रहा हूं, सुनिए, इतना आपको जानना नहीं है, समझने के लिए जान लीजिए। इधर देखिए, resolution of a vector means splitting of a vector into various components such that the resultant of all those vector is the original vector. फिर से सुनिए, किसी भी वेक्टर का रिजोल्यूशन का तात्पर्य यह है कि उसको कुछ ऐसे वेक्टर्स में तोड़ना, कुछ ऐसे पार्ट्स में तोड़ना जिनको जोड़ने पर फिर वही वेक्टर मिल जाए। इसी प्रोसेस को रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर कहते हैं। Resolution of vector simply means breaking a vector into various, various parts such that the sum of all the parts is equal to the original vector. बात समझ में आ गई ना? ये रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर है, इससे बढ़िया परिभाषा कुछ नहीं हो सकती है। अब देखिए आपको क्या बताया है, resolution of vector into rectangular components, यानी दो परपेंडिकुलर कंपोनेंट में एक वेक्टर को रिजॉल्व करना, केवल यही आपको दिखा रहा है फिलहाल, यही नोट्स में आपको दिखा रहा है। तो एक वेक्टर को दो परपेंडिकुलर पार्ट में तोड़ना है तो कैसे तोड़ सकते हैं? जैसे मान लीजिए ये दो परपेंडिकुलर पार्ट एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अलोंग है और एक वेक्टर एक्स एक्सिस से एंगल बनाता है थीटा, तो इसके अलोंग हो जाएगा ए कॉस थीटा और इसके अलोंग हो जाएगा ए साइन थीटा। ये बात पता है कि नहीं पता है? ये बात पता है कि नहीं? बोलो भाई, ये बात पता है ना? एक वेक्टर को अगर दो परपेंडिकुलर कंपोनेंट में तोड़ेंगे, समझ में आ रहा है बेटा, दो परपेंडिकुलर कंपोनेंट में तोड़ेंगे तो क्या करेंगे बोलिए, कैसे तोड़ेंगे परपेंडिकुलर कंपोनेंट में? अगर मान लीजिए वेक्टर थीटा एंगल बना रहा है तो इस एक्सिस के अलोंग हो जाएगा ए कॉस थीटा और इस एक्सिस के अलोंग होगा ए साइन थीटा। ये बात पता थी? ये बात समझ में आ रही है? क्लियर है बेटा? बोलो भाई। हम्म, तो जवाब देती थी, यहाँ बैठी थी तो जब सीट ऐसे थे तो सबसे इधर बैठती थी वो। तो अब आप देखिए नेक्स्ट चीज देखिए, <clears throat> इसको आप खूब अर्थमिनान से पढ़ लीजिए। रिजोल्यूशन की जो खतरनाक परिभाषा मैंने दी है उससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं समझना है, सिंपल वे में। रिजोल्यूशन का मतलब वही है। अब इधर देखिए, <clears throat> इधर देखिए, when a vector is splitted into components which are at right angles to each other, then the components are called rectangular or orthogonal, orthogonal component of the vector. अगर किसी वेक्टर को ऐसे कंपोनेंट्स में तोड़ते हैं, ऐसे पार्ट में तोड़ते हैं, इधर देखो, कि दोनों पार्ट आपस में ऑर्थोगोनल होता है, यानी परपेंडिकुलर होता है। तो इस प्रकार के वेक्टर रिजोल्यूशन को हम क्या कहते हैं? Rectangular resolution of a vector into rectangular components कहते हैं। बात समझ में आ रही ना? एकदम क्लियर है। इससे ज़्यादा कुछ मत पढ़िएगा, कोई किताब मत पढ़िएगा। और यही दो तीन दिन बाद मैं सारा का सारा सवाल करीब तीस चालीस पचास एडवांस भी लोड करूंगा और आप देखेंगे बात यही लगेगी, लेकिन इतना घुमा फिरा के लगेगी कि कुछ एक्स्ट्रा आपको नहीं पढ़ना। ये मत सोचिए कि सवाल ना लगे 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 आप किताब पलटने, सवाल नहीं लगा एडवांस का तो लगे आप किताब पलटने, लाओ कुछ थ्योरी में बस, वो काम मत करिएगा। आप देखिएगा कि उसी में से सब सॉल्व होगा। बात उतनी ही लगेगी लेकिन इतना कॉम्प्लेक्स सिस्टम सेट होगा कि आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम लगाते लगाते दिमाग खुलेगा, ठीक है ना। अच्छा अब देखो वही बात यहां पे बोल दिया है जो मैंने कहा अभी, जो मैंने बोला वही बात यहां लिखा है, गौर से देखिए। लेट वेक्टर ए बराबर this in X Y plane, मान लिए वेक्टर ए है एक्स वाई प्लेन में, makes angle alpha with X axis, वही बात जो मैंने कही, वेक्टर ए है एक्स वाई प्लेन में, हमने थीटा एंगल बनाया, इसने अल्फा बना दिया, वही बात है ना, बोलो भाई। Alpha with X axis, draw perpendiculars A B and A C from A on the X axis and Y axis respectively. और देखिए ये अल्फा एंगल बना रहा है, अल्फा एंगल बना रहा है, वेक्टर ए है, अब परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दीजिए भाई, बिना ड्रॉ किए भी आप कह सकते हैं मैंने ए कॉस अल्फा ए साइन अल्फा किया, इसको प्रूफ करके दिखा रहा है, इसको यहाँ पे प्रूफ करके दिखा रहा है, इससे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। अब इस ट्रायंगल में देखिए, इस ट्रायंगल में कॉस अल्फा बराबर दिस साइड बाई ए, तो दिस साइड बराबर कितना हो जाएगा, नहीं साइन अल्फा बराबर दिस साइड बाई ए, तो दिस साइड कितना हो जाएगा, ए साइन अल्फा। उसी तरीके से कॉस अल्फा बराबर दिस साइड बाई ए, तो ये साइड कितनी हो जाएगी, ए कॉस अल्फा। अब क्लियर हो गया बेटा, एकदम स्पष्ट है, एकदम मजे मजे से देखिए। आपने क्या सीखा, रिजोल्यूशन ऑफ अ वेक्टर, इसे किताब में हेडिंग दिया रहता है। अब बच्चे अब अकेले पढ़ने बैठते हैं तो क्या होता है, रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर, कोई बहुत खतरनाक बात आ गई। अरे कुछ नहीं है, एक वेक्टर को कुछ पार्ट में तोड़ देना इस प्रकार से कि सभी पार्टों को जोड़ने पे ओरिजिनल वेक्टर मिल जाए, बस, that is called as resolution of vector, that's all. And resolution of vector in rectangular component, एक हेडिंग दिया होगा, इसका मतलब एक वेक्टर को दो परपेंडिकुलर पार्ट्स में तोड़ देना, ठीक है ना, वो आप देख ही लिए। अब नेक्स्ट देखिए अगली बात, the length OB is called projection of OA on X axis और component of OA along X axis and is represented by A X.
ठीक है ना? तो लेंथ ओबी को क्या कहेंगे? प्रोजेक्शन ऑफ ए, यानी इस वेक्टर का projection along x component. Length OB को क्या कहेंगे? Projection of this vector along x component, यही बात बोल रहा है। Similarly OC is projection of A on Y axis and is represented by A Y, वही बात कहा है। According to law of vector addition this बराबर दिस इंटू दिस, उसके बाद एंगल से प्रूफ करके आपको दिखा दिया है, ठीक है ना। अभी हम डिटेल एक एक बात नहीं पढ़ेंगे, डिटेल एक एक बात जो आपके नोट्स में दे रहे हैं वो पढ़ेंगे नहीं। आप ये देखिए कि पहले परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, फिर इस ट्रायंगल में क्या कर दिया, ये कॉस अल्फा ये साइन अल्फा है, इतनी बात जानिए। आपको किताब नहीं लिखना है वहां पे। अरे रिजोल्यूशन क्या होता है ये जान लिए, ठीक है ना। परपेंडिकुलर रिजोल्यूशन क्या है ये जान लिए। और अगर अल्फा एंगल बना रहा है तो ये, ये होगा ए कॉस अल्फा, ये होगा ए साइन अल्फा, और ट्रायंगल से ऐसे ऐसे बात होगी। अब एक एक वर्ड पढ़ेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़े, बोलो भाई, बम बम है एकदम, आनंद आ रहा है, आनंद आ रहा है, तो आनंद लेके पढ़िए, बिना आनंद के पढ़ाई नहीं होती है। अरे बाप रे, ये तो खतरनाक चीज आ गई। अच्छा, अगर दो वेक्टर को दो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट में तोड़ देंगे ए एक्स और ए वाई के, तो वो वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होगा? Under root A x square plus A y square. ये कोई बहुत बड़ी बात तो है नहीं, बड़ी बात है, सिंपल बात है। और वो वेक्टर जो एंगल बनाएगा, हाँ, जो वो वेक्टर जो एंगल बनाएगा वो टेन अल्फा बराबर क्या होगा? Perpendicular component divided by horizontal component. जैसे मान लीजिए कि ये वेक्टर जो है इसको तोड़ दिए, तोड़ दिए ए एक्स में और ए वाई में तोड़ दिए, तो ये वेक्टर जो एंगल बनाएगा वो क्या होगा? टेन अल्फा बराबर A Y by A x. यही तो कह रहा है। अब सवाल ववाल लगाएंगे तो चीज़ें बहुत फटाफट क्लियर होती जाएंगी और स्पीड से आप भागते जाएंगे। बात समझ में आ रही है? ये क्लियर है, कोई बड़ी बात नहीं है। अब देखिए rectangular component of a vector in three dimensions. किसी वेक्टर को अगर हम थ्री डायमेंशनल में, थ्री डायमेंशन में ब्रेक करें, अगर कोई वेक्टर प्लेन में है तो दो पार्ट में तोड़ देंगे, काम चल जाएगा। लेकिन कोई वेक्टर स्पेस में है तो दो ये कंपोनेंट होंगे, तब उसका कंपोनेंट जेड एक्सिस के अलोंग भी तो होगा। अगर कोई वेक्टर प्लेन में है तो उसके दो ही कंपोनेंट होंगे, एक्स और वाई एक्सिस के अलोंग। लेकिन अगर कोई वेक्टर स्पेस में है तो उसके तीन कंपोनेंट ना होंगे, एक्स वाई और जेड एक्सिस के अलोंग। बोलो बेटा, तो वही बताया है rectangular component of vector in three dimension. Three dimension में बताया है। अब एक एक तो प्रूफ हम पढ़ के इसका आपको नहीं बताएंगे, ठीक है ना। सवालों पे आया जल्दी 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 सवाल पे आया जाए।
मोटा मोटा आप केवल इतना समझिए कि अगर ये वेक्टर x है, ये ये x axis है और ये y axis है और ये z axis है, मैंने पहले बताया था ना, अगर ये x, y और z axis है और कोई भी एक वेक्टर है, कोई एक जनी आ जाओ भाई, आ जाओ तुम पीछे से आ जाओ, आओ रेड रेड टी शर्ट आ जाओ, आ जाओ, थोड़ा खड़े हो जाओ, बढ़िया समझा दें हम, बढ़िया समझा दें। एक को ऐसे पकड़ लो, पकड़ो, हाँ उसको मत टच करना, कुछ भी गायब हुआ तुम ही पकड़ेंगे। एक को पकड़ो, हाँ ऐसे पकड़ो, या हिलाओ नहीं, उधर करो। तो देखो अब एक पेन दीजिए, पेन दीजिए एक ठो। देखो बेटा, अरे उसको क्या कर दिया आपने, ऐसे करिए। देखो मान लीजिए ये एक्स एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, बात समझ में आई, ये वाई एक्सिस है, बात समझ में आई, ये जेड एक्सिस है। अरे बीचों बीच से करिए जेड एक्सिस, आप खिसकाई हाथ क्यों हिला रहे हो
पेन उल्टा कर दो।
इसको भी, बस चलिए, ये तीनों एक्सिस है। तो कोई भी वेक्टर अगर ऐसे होगा, कोई भी वेक्टर अगर ऐसे होगा तो वो एक्स एक्सिस से भी एंगल बनाएगा, वाई एक्सिस से भी एंगल बनाएगा और जेड एक्सिस से भी एंगल बनाएगा। अगर कोई वेक्टर किसी प्लेन में है तो क्या होगा बेटा, केवल वो उसके दो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट होंगे एक्स और वाई के अलोंग। लेकिन अगर स्पेस में है तो एक्स, वाई और जेड के तीनों के अलोंग रेक्टेंगुलर कंपोनेंट होंगे, ठीक है ना। ऐसे केस में उस वेक्टर जाइए बैठिए, आप कुछ समझा नहीं पाए। देखिए इसी को पता नहीं क्या हिला दे रहे थे। अरे बैठिए।